मित्रों, नमस्कार। यूनिट सिक्स में आज हम read one strike against war के बीच में, के विषय में हम चर्चा करेंगे। और सबसे पहले थोड़ा हम परिचय ले लेते हैं। तो ये जो लेसन है, यह हेलन केलर की एक स्पीच इसमें बताई गई है, जो उन्होंने कार्नेगी जो न्यूयॉर्क में आया हुआ है, कार्नेगी हॉल, वहाँ पर उन्होंने स्पीच दिया था। और उन पाँच जनवरी 1916 में, आज से लगभग सौ वर्ष से अधिक समय हो गया है। और आप इस लेसन में जब आप इनके मतलब स्पीच को आप पढ़ेंगे, समझेंगे, तो आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि वो जो बातें हैं आज भी दुनिया के देशों में जो है विद्यमान हैं, यानी वो चीज़ आज भी आपको दुनिया के देशों में जानने को या सुनने को मिलेंगी। और हेलन केलर के बारे में कहें कि इनका बचपन बहुत ही दुखों से भरा हुआ था। इन्होंने बहुत ही विपदाओं का सामना किया अपने बचपन में, और साथ ही इनका जीवन अगर कहें आप तो एक खुद युद्ध बन गया, एक संग्राम या एक कठिनाइयों का समुद्र बन गया। और उसमें भी इनकी जो संवेदना थी वह बहुत ही तीव्र थी। और इन्होंने न्यूयॉर्क में ये जो जो है स्पीच दिया, उस स्पीच में उनका एक ही उद्देश्य था कि हमें युद्ध के सामने कभी हार नहीं मानना चाहिए, बल्कि हमको युद्ध का प्रतिकार करना चाहिए, ऐसा इन्होंने बताया है। STRIKE AGAINST WAR यानी युद्ध के सामने प्रतिकार या युद्ध के सामने प्रहार करना, ऐसा उन्होंने इसमें बताया हुआ है। तो चलिए देखते हैं इस लेसन में। टू बिगिन विथ, शुरुआत में, आई हैव वर्ड्स, मेरे पास कुछ शब्द हैं, टू से बताने के लिए, टू माय गुड फ्रेंड्स, मेरे मित्रों के लिए, द एडिटर्स, जो संपादक हैं न्यूज़पेपर के, उन संपादकों के लिए, एंड अदर्स, और दूसरों के लिए भी कहने के लिए मेरे पास कुछ शब्द हैं, who are moved to pity me, जो मुझ पर दया करते हैं, या जिनको मुझ पर दया आती है, ऐसे लोगों को कहने के लिए मेरे पास शुरुआत में शब्द हैं। सम पीपल आर ग्रीव्ड, कुछ लोगों को दुख होता है, बिकॉज, क्योंकि, दे इमेजिन, वह मानते हैं, I am in hand of unprincipled persons, मैं ऐसे लोगों के हाथे हाथों में हूँ जो असैद्धांतिक हैं, जिनका कोई सिद्धांत नहीं है, ऐसे लोगों के हाथों में मैं हूँ या उनके अंतर्गत मैं काम करती हूँ, ऐसा उनको लगता है। हु परसुएड, <clears throat> वो मानते हैं, मी टू एडॉप्ट अनपॉपुलर, अप्रमाणिक जो है या जो ज़्यादा लोकप्रिय नहीं है, ऐसे लोगों के लिए, causes and make me the mouthpiece of their propaganda, और ऐसे लोग मुझे उपयोग करते हैं अपने माउथ पीस यानी प्रवक्ता, अपने प्रवक्ता के रूप में, जो प्रोपेगेंडा यानी प्रचार, जो उनका प्रचार करते हों, तो ऐसे मैं उनके प्रचार के लिए उनकी प्रवक्ता के रूप में काम करती हूँ, ऐसा लोग मानते हैं और इस वजह से मुझसे वो दुखी हैं। उनको मैं कहना चाहती हूँ, now let it be understood, लेकिन अब ये समझना होगा, वंस एक बार and for all that I do not want their pity मुझे ऐसे लोगों की किसी प्रकार के मेरे ऊपर दया नहीं चाहिए। I would not change places with one of them मैं इनमें से किसी के साथ अपने जो प्लेस अपना जो मेरा स्थान है, उसको मैं चेंज करना नहीं चाहती। I know मुझे पता है what I am talking about मैं क्या कह रही हूँ, मैं क्या सी बात कर रही हूँ, मुझे अच्छी तरह पता है। माई सोर्सेज ऑफ़ इंफॉर्मेशन मेरी जो जानकारियाँ जो मैं एकत्र करती हूँ, उनके जो मेरे स्रोत हैं, जानकारियों के जो स्रोत हैं आर एज गुड एज और वो उतने ही अच्छे हैं एंड रिलेबल और उतने ही योग्य हैं एज एनीबडी एल्स जितना कि दूसरों के। जिस तरह से लोग अपनी जानकारी एकत्र करके और लोगों को बताते हैं और उनका एक स्रोत होता है, उसी तरह मेरा भी एक स्रोत है कि जो मैं जानकारी लेती हूँ, वो उसके अंदर किसी भी तरह का कोई भी जो है असत्य या गलत बात उसमें नहीं पाई जाती है, क्योंकि मैं खुद उस जानकारी को एकत्र करती हूँ। I have papers मेरे पास न्यूज़पेपर आते हैं या मैं न्यूज़पेपर पढ़ती हूँ एंड मैगजीन्स और मैं पत्रिकाएँ, सामायिकों को पढ़ती हूँ। कहाँ से? From England France Germany and Austria अब आपको एक चीज़ यहाँ समझना चाहिए कि <clears throat> ये पत्रिकाएँ, ये ब्रेल लिपि में खुद पढ़ती हैं। तो खुद पढ़ती थी तो इसका मतलब इनको नॉलेज था। कहाँ का? इंग्लैंड की भाषा का नॉलेज था, फ्रेंच की भाषा का नॉलेज था इनको, जर्मनी और ऑस्ट्रिया की भाषा का इनको नॉलेज था, क्योंकि वो खुद उसका अभ्यास या उसकी जानकारी प्राप्त करती थी। That I can read myself जो मैं खुद, जिसका मैं जो पढ़ती हूँ, जिसका अभ्यास करती हूँ। Not all the editors I have met can do that मैं तो कितने सारे एडिटर्स जो संपादक हैं <clears throat> उनसे मिली हूँ तो उनमें से बहुत मतलब ऐसे बहुत से हैं कि जो मेरे जैसा नहीं करते हैं। यानी जिस तरह से मैं इंफॉर्मेशन का स्रोत अपना खुद अलग अलग देशों से न्यूज़पेपर को पढ़ती हूँ, ऐसा वो लोग नहीं करते हैं। जबकि उनको तो न्यूज़पेपर में वो सूचनाएँ देनी होती हैं। Quite a number of them उनमें से बहुत कम प्रमाण में ऐसे लोग हैं have to take their French and German second hand जो कि फ्रेंच और जर्मन उनको भाषा का ज्ञान नहीं है तो उसके लिए वो एक व्यक्ति रखते हैं जो उसको ट्रांसलेट करके उनको समझाता है, बताता है सेकंड हैंड यहाँ सेकंड हैंड यानी ऐसे पढ़ा जा चुका तो उसके अर्थ में है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सेकंड हैंड यानी कि कोई किसी के व्यक्ति के सहारे वही चीज़ को या इंफॉर्मेशन को प्राप्त करते हैं। नो नहीं I will not depreciate the editors इसका मतलब ये नहीं कि मैं इन संपादकों को, मैं उनको डिस उनका अपमान कर रही हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। They are an over worked वह एक काम के बोझ के तले दबे हुए लोग हैं। मिस अंडरस्टूड क्लास और जिनको नहीं समझा जाता है, ऐसे वर्ग हैं, ऐसे वर्ग में आते हैं। Let them remember लेकिन उनको याद करना चाहिए, याद रखना चाहिए। Though That if I can not see the fire उनको ये याद रखना चाहिए कि यदि मैं आग की चिंगारी को नहीं देख सकती at the end of their cigarette उनके द्वारा सिगरेट जो वे लोग उनके पास होता है तो सिगरेट में अंत में जो चिंगारी होती है, जब मैं उसको नहीं देख सकती हूँ, यदि तो neither can they thread a needle in a dark तो उनको भी समझना चाहिए कि वह अंधेरे में सुई के अंदर धागे को नहीं डाल सकते हैं या सुई के अंदर डोरे को नहीं डाल सकते हैं। यानी कि अगर वह उस, कुछ कमी में मुझमें है तो शायद मुझसे ज़्यादा कमी उनमें भी है। ऑल I ask gentleman तो इस तरह से मेरे जो यहाँ पर प्रस्तुत हैं ऐसे सज्जन व्यक्ति लोग I ask मैंने कहा is a fair field and no favour मैंने जो कहा, मैंने जो बताने का प्रयास किया है तो वो किसी के पक्ष में नहीं है। मैं किसी के पक्ष या विपक्ष की बात मैं करना नहीं चाहती हूँ। I have entered the fight मैं इस संघर्ष में uh, मतलब आई हूँ या मैंने मैंने इस संघर्ष में प्रवेश लिया है। अगेंस्ट प्रिपेयर्डनेस प्रिपेयर्डनेस सज्जता सुसज्जता तैयारी। तो किसकी तैयारी पर? And against the economic system और जो इकोनॉमिक जो अर्थव्यवस्था है <clears throat> तो उसके खिलाफ मैंने यहाँ पर जो है युद्ध में या संघर्ष में मैंने भाग लिया है अंडर विच वी लाइव जिस अर्थव्यवस्था के अंतर्गत हम जी रहे हैं। <clears throat> It is to be a fight to the finish और ये जो हमारा संघर्ष है, ये uh, अंत तक, यानी जब तक पूरा ना हो जाए फिनिश इसके अंत तक मैं लड़ने को तैयार हूँ and I ask no quarter और इसके लिए मैं कोई समझौता करने वाली नहीं हूँ, किसी भी तरह का मैं समझौता नहीं कर सकती। All the machinery of the system has been set in motion और आप देख रहे हैं कि जो हमारा तंत्र है, हमारा जो सिस्टम है, वो पूरी तरह से गतिमान मोशन गतिमान हो चुका है। Above the complaint and din of the protest हमारे जो वर्ग हैं, जो कंप्लेंट शिकायत कर रहे हैं, या डीन ऑफ़ द प्रोटेस्ट जिनको विरोध करने की जिनकी आवाज़ है फ्रॉम द वर्कर्स के पास से जो आ रही है, उनके विरोध की आवाज़ या उनके कंप्लेंट की आवाज़ is heard the voice of authority वह जो है, उसके बदले में जो सत्ताधीश बैठे हुए हैं, उन पर शासन करने वाले हैं, उनकी आवाज़ उनसे ऊपर आ रही है। और वो वो सत्ताधीशों की आवाज़ क्या आ रही है? वो कह रहे हैं कि फ्रेंड्स मित्रों इट सेज यानी जो सत्ताधीशों की आवाज़ है अपने वर्करों के लिए, वो कह रहे हैं कि मित्रों फिलो वर्कमैन मेरे सहकर्मियों, सह साथ काम करने वालों, पेट्रियोट तुम देशभक्त हो, देशभक्त हो, your country is in danger, तुम्हारा देश तो खतरे में है। There are foes, foes यानी दुश्मन, बहुत यहाँ पर बहुत सारे दुश्मन हैं। On all sides, on all sides of us, हमारे चारों तरफ अगर कहें तो दुश्मन ही दुश्मन है, यानी हम दुश्मनों से घिरे हुए हैं। ऐसे हमारे राजनेता या ऐसे हमारे जो सत्ताधीश हैं उनका कहना है, क्योंकि उनको उनके वर्करों की या उनके दबे हुए की आवाज़ सुनना ही नहीं है, अपनी आवाज़ को उनके ऊपर हावी कर देना है। There is there is nothing between us and our enemies. आगे कहते हैं सत्ताधीश कि हमारे और हमारे जो दुश्मन हैं उनके बीच में कुछ नहीं है, एक्सेप्ट केवल the Pacific Ocean and Atlantic Ocean. अब ये अमेरिका से स्पीच दी जा रही है तो अपने दुश्मनों के बारे में उस समय बता रही है कि हमारे बीच में कुछ नहीं है, खाली एक पैसिफिक महासागर है और अटलांटिक महासागर है, और उसके बाद हमारे दुश्मन और हम खड़े हुए हैं, तो हमारे बीच में दूसरा कुछ भी नहीं है। यानी हमें सावधान रहना है, तुम लोगों को अपने देश के अंदर किसी भी तरह का विरोध नहीं करना है, चुपचाप जो होता है सहन करना है, ऐसा उनका कहने का तात्पर्य हो रहा है। आगे कहते हैं look at what has happened in in Belgium. आपने देखा कि बेल्जियम में क्या हुआ। Consider the fate of Serbia, और सर्बिया का दुर्भाग्य देखो वहां क्या हुआ, उसके बारे में विचार करो। Will you murmur about low wages, तो क्या तुम खाली अपने लो लो वेजेस यानी कम वेतन, अपने कम वेतन के लिए तुम <clears throat> मरमर यानी उसका विरोध करते रहोगे या उसके बारे में ही बार बार बात करते रहोगे। When your country, जबकि तुम्हारा जो देश है, your very liberties, तुम्हारी पूरी जो आज़ादी स्वतंत्रता है, are in danger, ये खतरे खतरे में है, तब भी तुम अपने पगार की या वेतन की बात करते रहोगे। तुमको अपने देश की चिंता करनी चाहिए। ऐसा सत्ताधीश समझा रहा है कि इसको वर्करों को अपने या अपने जो समाज जो परेशान है उनको समझाने का प्रयास कर रहा है ताकि वो विरोध न कर पाए। आगे कहता है what are the miseries you endure compare to the humiliation of having the victorious German army. German army के विजय के उपरांत जो तुम्हारे साथ अपमान होगा वो तो तुम्हारे सबसे बड़े दुख का कारण बनेगा वो, या उससे तुम बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाओगे। Army sail up the East River, जो कि वो उनकी जर्मन की आर्मी जो है वो वह पूर्वी रिवर से जो है तैरते हुए सेल करते हुए वो आक्रमण करेगी, और अगर कहीं विजय हो गया तो तुमको बहुत ही दुख का सामना करना पड़ेगा। क्वाइट your grumbling, इसलिए तुम अपनी आवाज को या अपने इस विरोध के स्वर को बंद करो, इसको खत्म करो। गेट बिजी एंड अपने आप में अपने आप व्यस्त हो जाओ, यानी दूसरी जगह से अपने ध्यान को हटा लो। एंड प्रिपेयर, और तैयार हो जाओ, to defend your friend.
Your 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 firesides and your flag और इसलिए तुम अब अपने जो है, अपने राष्ट्र अपने राष्ट्र ध्वज के लिए तुम तैयार हो जाओ उसके लिए फाइट करने के लिए या उसके सामने युद्ध करने के लिए। गेट एंड आर्मी एक आर्मी की तरह एक सेना बन जाओ। गेट एंड नेवी और एक तरह से जो है, जिस तरह से समुद्र के अंदर या जल में, थल में कहीं भी हो, वहाँ लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। Be ready to meet the to meet the invaders like the loyal hearted free man you are जिस तरह से एक जो है ईमानदार देश प्रेमी होता है या एक जो है <clears throat> बहुत ही वफादार जो लॉयल हार्टेड यानी वफादार जो होता है फ्री मैन स्वतंत्र व्यक्ति होता है, उस तरह से अपने देश में जो ऐसे बाहर से घुसने वाले लोग हैं, दुश्मन हैं, उनको उनसे सामने रक्षण करने के लिए तुम तैयार हो जाओ। यानी तुम अपने हित की बात मत करो और तुम अब देश की रक्षा के बारे में बात करो और इस तरह से सत्ताधीश जो हैं, अपने लेबर, अपने वर्करों को, अपने मजदूरों को इस तरह से बात कह करके उनको जो है वो डाइवर्ट करते हैं। आगे कहा गया कि will the workers, अब यहाँ से कह रही हैं, हेलन केलर का स्पीच चालू होता है यहाँ से, और जो बीच में वो शब्द था वो सत्ताधीश अथॉरिटी के द्वारा कही गई बात थी। अब हेलन केलर कह रहे हैं इस बात को कि will the workers, अब क्या जो वर्कर हैं देश के, वॉक इनटू this step, इस जाल में फंस जाएँगे, यानी जो उन्होंने बहुत बड़ी बात कह दी है, उनको समझा दिया है, तो क्या वर्कर्स इनकी बातों में फंस जाएँगे? Will they be fooled again, क्या वे फिर से एक बार मूर्ख बन जाएँगे? I am afraid so, मुझे तो डर है, ऐसा हेलन केलर कहती हैं। आगे कहती हैं the people have always been susceptible to oratory of this sort. और वही कह रही हैं इसके अंदर कि जो लोग हैं, जो पब्लिक है, जो जन, और इस तरह से उनका कहना है कि जो लोग हैं वह आसानी से ऐसी बातों में आ जाते हैं। द वर्कर्स नो, वर्करों को पता होता है, दे हैव नो एनिमीज, उनका कोई दुश्मन नहीं है, एक्सेप्ट दियर मास्टर, उनके मालिक ही उनके दुश्मन है, ऐसा उनको पता होता है। They know, वह जानते हैं that their citizenship paper, जो उनका नागरिकत्व का जो करार है, कॉन्ट्रैक्ट है कि वह उस देश के नागरिक हैं, आर नो वारंट, उसमें कोई गारंटी नहीं, गारंटी नहीं होती है, फॉर द सेफ्टी, उनकी सुरक्षा के लिए, ऑफ दियर वाइफ्स, उनकी पत्नियों के लिए, एंड चिल्ड्रन, और उनके बच्चों के लिए कोई सुरक्षा की उसमें कोई गारंटी नहीं है, ऐसा उनको अच्छी तरह से पता है। They know, ये भी जानते हैं दैट ऑनेस्ट स्वीट, जो उन्होंने ईमानदारी से परिश्रम किया, पसीना बहाया है, उसके बाद दिया है परसिस्टेंट टोइल और उन्होंने खूब सख्त मेहनत किया हुआ है, मेहनत करते हैं। एंड ईयर्स ऑफ़ स्ट्रगल वर्षों से जो उन्होंने संघर्ष किया है bring them nothing on to उनको उससे कुछ मिलने वाला नहीं है। वर्थ फाइटिंग फॉर इस युद्ध के द्वारा कुछ भी उनको मिलने वाला नहीं है। येट फिर भी deep down in their foolish hearted hearts they believe फिर भी वह अपने उस थोड़े मूर्ख या मूर्खाई भरे उस जो है मन से, दिल से या भोले भाले मन से बिलीव मान लेते हैं दे ए कंट्री उस देश को ओ ब्लाइंड वेनिटी ऑफ़ स्लेव्स अरे ये किस तरह की जो ऐसा कैसा अभिमान, यानी जो गुलामी का एक तरह से अभिमान है, ऐसा कैसा उनके अंदर अभिमान इस तरह हो जाता है। द क्लेवर वंस जो होशियार लोग देश में जो चतुर लोग हैं, वह लोग अब इन द हाई प्लेसेस जो ऊँचे स्थानों पर बैठे हुए हैं नो उनको पता है हाउ चाइल्डिश कितने बचपन, यानी कैसा बचपना है इन लोगों में, मजदूरों में एंड सिली और कितने मूर्ख हैं the workers are they know उनको ये भी पता है that if the government dresses them up अगर गवर्नमेंट इनको ड्रेस पहना दे अब इन खाकी खाकी रंग का एंड गिव्स देम राइफल और उनको हाथ में एक राइफल पकड़ा दे and starts them off with band और जो जिस तरह में जैसे सेना आगे बढ़ती है, उस तरह बैंड बजता है तो उस तरह से अगर उनको आगे बढ़ा दिया जाए एंड वेविंग बैनर्स हाथ में उनको बैनर पकड़ा दिया जाए, जो है जिसके अंदर सब नारे वगैरह लिखे जाते हैं तो they will go forth तो गो फोर्थ आगे बढ़ना तो वो तुरंत आगे बढ़ जाएँगे टू फाइट लड़ने के लिए valiantly for their own enemies अपने दुश्मनों के लिए वह आगे लड़ने के लिए तुरंत बढ़ जाएँगे, बिना कुछ सोचे समझे। They are taught they are they are taught that उनको सिखाया जाता, बताया जाता है that brave man die for their country honour जो बहादुर लोग होते हैं, वह अपने देश के सम्मान के लिए मर मिटते हैं, ऐसा उनको सिखाया हुआ होता है। What a price to pay for to fair value idea the और इसके लिए उनके लिए क्या कीमत चुकानी होती है लाइफ्स उनके जीवन की लाइफ्स ऑफ़ मिलियंस यानी लाखों को जीवन जो है ऑफ़ यंग मैन यानी लाखों के जीवन में जो, लाखों की संख्या में जो युवान लोग होते हैं तो वह जो है, और दूसरा अदर मिलियंस यानी लाखों के संख्या में युवान और मृत्यु पाते हैं या उनका जीवन खत्म हो जाता है, और दूसरे अदर मिलियंस जो होते हैं क्रिप्ड वह क्रिपल्ड वह क्या हो जाते हैं, अपंग हो जाते हैं, दिव्यांग हो जाते हैं एंड ब्लाइंडेड फॉर लाइफ अपने जीवन भर के लिए वह जो है हमेशा अंधे हो जाते हैं या उनका जीवन पूरा नर्क बन जाता है, क्योंकि वह वो जो है अपंग हो जाने की वजह से। और उसके बाद है एग्जिस्टेंस Made horrible for still more millions इसके अलावा अभी आने वाले समय में भी लाखों लोगों को ऑफ ह्यूमन बीइंग ऐसे इसी घटनाओं से या ऐसी तकलीफों से गुजरना पड़ता है, क्योंकि युद्ध हमेशा विनाश करता है। तो विनाश की स्थिति में ऐसी समस्याएँ होनी होती है। तो उनको अभी भी झेलना है, आने वाले समय में भी उसी चीज़ को झेलना पड़ता है। The achievement and legacy of generation swept away in the moment and nobody better off for all the misery और इस तरह से इनके पास दुख के अलावा इसमें कुछ मिलता नहीं है। दिस टेरिबल सेक्रीफाइस इनका जो है भयानक बलिदान होता है वुड बी कम्प्रहेंसिबल ये समझने योग्य है। If the thing you die for जिसके लिए तुम मर रहे हो, जिसके लिए तुम अपनी जान दे रहे हो for and call country fed तो वो अपने जो इसको अपना जो देश के लिए जो कुर्बान हो रहा है, उसके लिए वह देश तुम्हें फेड तुम्हें आहार खाने के लिए क्लोथ कपड़े हाउस रहने के लिए घर एंड वार्म्ड और तुम्हारी सुरक्षा वो प्रदान करे एजुकेटेड तुम्हारे शिक्षा की व्यवस्था करे and and cherished your children और तुम्हारे बच्चों का पालन पोषण करे तो <clears throat> इसकी भी सामने गारंटी उसको होनी चाहिए जिसके लिए वो कुर्बान हो रहा है। I think मुझे लगता है the workers are the most unselfish जो ये वर्कर होते हैं बहुत ही निस्वार्थ सेवा से काम करने वाले लोग होते हैं of the children of man जो कि मनुष्य के uh, बच्चे के रूप में होते हैं बालक के रूप में होते हैं ये बहुत ही निस्वार्थ होते हैं। दे टोइल वो खूब मेहनत करते हैं एंड लाइव और जीवित रहते हैं एंड डाई और उसके बाद जीवित रहने के बाद मृत्यु पाते हैं। फॉर अदर पीपल्स कंट्री दूसरे लोगों के देश के लिए ये अपने आप को कुर्बान कर देते हैं या अपना जीवन खत्म कर देते हैं। अदर पीपल्स कॉन्टिनेंट्स और दूसरों देशों के लिए या दूसरे अन्य लोगों के देशों के लिए, खंडों के लिए, उपखंडों के लिए। अदर पीपल्स लिबर्टीज दूसरे लोगों के स्वतंत्रता के लिए अपनी जान दे देते हैं। एंड अदर पीपल्स हैप्पीनेस और दूसरे लोगों के जो है खुशी के लिए। यानी कि वो सब निस्वार्थ इसलिए हैं कि वो अपने लिए नहीं, लेकिन वो दूसरों के लिए वो ये सारी अपने जो है जीवन अपना बलिदान करते हैं। The workers have no liberties और अगर वर्कर हैं तो उनके पास कोई भी स्वतंत्रता नहीं है ऑफ their own खुद की, उनकी खुद की कोई आज़ादी नहीं है। They are not free वह आज़ाद नहीं है। When they are compelled अगर उनको बल पूर्वक जो है या उन पर बल लगाया जाता है, उनको फोर्स किया जाता है टू वर्क ट्वेल्व और टेन और एट आवर्स डे अगर उनको दिन का बारह घंटा, दस घंटा या आठ घंटा उनको काम करने के लिए जबरन उनको तैयार किया जाता है तो समझना कि वो फ्री नहीं है, वह आज़ाद नहीं है। They are not free when they are ill paid ill paid यानी कम वेतन। अगर उनको कम मजदूरी या कम वेतन दिया जाता है किसके लिए? फॉर their existing toil उनके कठिन मेहनत के बदले उनको कम पेमेंट दिया जाता है, वेतन दिया जाता है तो फिर समझो कि वो स्वतंत्र नहीं है, यानी वो फिर भी गुलाम है वो। They are not free वो आज़ाद नहीं है फ्री नहीं है। When their children must labour in mills अगर उनके बच्चे छोटे छोटे जिनकी उम्र जो है अभी काम करने लायक नहीं है, अगर वो मिलों में काम कर रहे हैं एंड फैक्ट्रीज और फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं और स्टर्व या कहीं जाकर के वो भूखे पड़े हुए हैं, उनके पास कुछ खाने का नहीं है तो अगर ऐसे बच्चे उनके पास हैं तो उनको कोई सुरक्षा नहीं है तो समझो तब भी वह फ्री नहीं है ऐसे लोग। एंड when their women और जो उनके स्त्रियाँ हैं, जो मजदूरों की जो है वो may be driven by poverty वो भी गरीबी के चंगुल में है या उन पर भी गरीबी हावी है और उसकी वजह से टू लिव ऑफ़ सेम वो अपना श्रम जो है, अपना जीवन जो है बस मतलब श्रम में अपना जीवन व्यतीत कर रही हैं तो ऐसी स्थिति में वह कभी भी स्वतंत्र नहीं है। They are not free वह फ्री नहीं है। When they are when they are clubbed clubbed यानी यहाँ पर इकट्ठा होना, जब वो एकत्र होते हैं and and imprisoned because they go on strike जब वो इकट्ठा होते हैं और जाकर के स्ट्राइक करते हैं, हड़ताल करते हैं for the rise of wages अपने वेतन को बढ़ाने के लिए और उनको जेल में ढकेल दिया जाता है, जेल में बंद कर दिया जाता है, तब वो आज़ाद नहीं है। And for the basis justice और उनका जो है आधारभूत जो उनका मुख्य या मूल जो उनका न्याय मिलना चाहिए, उनको न्याय के लिए जब विरोध करते हैं या न्याय नहीं मिलता उसके लिए बोलते हैं और उनको जेल में डाल दिया जाता है, तब भी वह स्वतंत्र नहीं है। That is their right as human being और जबकि इनका मनुष्य के रूप में इनका अधिकार है कहने का या अपना विरोध करने का, फिर भी उनको अगर ऐसा अवसर नहीं मिलता है तब वह किसी कंडीशन में आज़ाद नहीं है। वी आर नॉट फ्री आगे कहती हैं हेलेन केलर कि हम लोग फ्री नहीं हैं unless the man who frame and execute of the law जो नियम या कानून को फ्रेम करता है, तैयार करता है, यदि वही उसका पालन नहीं कर रहा है represent the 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 interest of the lives of the people and no other interest यानी उसको खाली नियम को बनाने में इंटरेस्ट है, नियम को पालन करने में नहीं है। पालन करने के लिए दूसरे को अगर फोर्स किया जा रहा है, दूसरा उसको पालन करेगा, अगर ऐसा है तो फिर वह व्यक्ति आज़ाद नहीं है या हम आज़ाद नहीं है। यानी नियम हमारे लिए है और बनाने वाले के लिए कोई नियम नहीं है। अगर ऐसी बात है तो वह हम आज़ाद नहीं है, हम स्वतंत्र नहीं है। The ballot does not make a free man आगे कहती हैं कि जो वोट देते हैं, मत जैसे देते हैं तो जो मत दे रहे हैं, बैलेट पे वोट दे रहे हैं तो उसका मतलब फ्री मैन वो आज़ाद नहीं है कि स्वतंत्र इसलिए उनको वोट दे दिया गया। Out of a wage slave क्योंकि उनको जो है एक तरह से वेज स्लेव यानी वो पैसे के बदले में अपना मजदूरी कर रहे हैं छोटे छोटे जो है आवक में अपना काम कर रहे हैं, लेकिन वो खाली मत देने से वह जो है आज़ाद नहीं हो गए। There has never existed a truly free and democratic nation जो प्रजासत्ताक जो देश है उसके अंदर जो है वास्तव में जो लोग स्वतंत्र हैं नेशन इन द वर्ल्ड ऐसा कोई भी देश दुनिया में नहीं है। कहने के लिए डेमोक्रेसी पूरी दुनिया विश्व में है, लेकिन आज तक विश्व में ऐसे कोई देश नहीं है कि जो खाली नाम के लिए है लोकशाही, बाकी उनके अंदर कोई भी लोकशाही जैसा कुछ नहीं है। और आगे कहती है कि from time immemorial man have followed with blind loyalty यानी पिछले समय को देखा जाए तो ऐसे असंख्य केस मिलेंगे, आपको ऐसे जानकारी मिलेगी कि लोग जो है अंधे होकर के और बिल्कुल वफादार होकर के the strong man who had the power of money and armies वह उनके ही वफादार बन के रहे हैं कि जिनके पास पैसे हैं, जिनके पास सत्ता है, आर्मी है, सेना है तो उनके ही मतलब पक्ष में हमेशा ये जो मजदूर वर्ग हैं या जो मजदूर वर्ग हैं वो हमेशा उनके पक्ष में रहे हैं। और या उनकी चाहे स्लेव या गुलामी बनकर गुलाम करते रहे हैं। Even while battlefield were piled high with their own dead यहाँ तक कि बैटल फ़ील्ड युद्ध के मैदान में पाइल यानी ढेर लग जाता है, ऊँचे, खूब ऊँचे तक ढेर लग जाता है their own dead उन्हीं लोगों का जो है डेड बॉडी उनके जो है मरे हुए, मृत पाए हुए लोगों का ढेर लग जाता है। They have tilled they have tilled the lands वह ज़मीन को खोदते हैं ऑफ़ द रूलर्स जो शासन करने वाले थे उनके and have been robbed of fruit और उस ज़मीन को खोद करके उसमें से फ़सल के रूप में फल निकालते हैं खाने के लिए ऑफ़ their labour अपनी मेहनत मजदूरी के द्वारा। They have built places उनके द्वारा जो है स्थान जगह जगह के जो है तो निर्माण किए जाते हैं एंड पिरामिड्स तैयार किए जाते हैं टेंपल मंदिरों का निर्माण करते हुए एंड कैथेड्रल्स और चर्चों का निर्माण करते हुए that held no real sign of liberty लेकिन यहाँ पर कोई भी लिबर्टी यानी आज़ादी या स्वतंत्रता का कोई प्रतीक साइन यानी प्रतीक, कोई भी आज़ादी का प्रतीक दिखाई नहीं देता है, इतना करने के बाद भी। आगे कहते हैं कि as civilization has grown more complex जैसे जैसे जो सिविलाइजेशन हमारी नागरिकता है, जैसे जैसे आगे बढ़ी, हम अच्छे नागरिक के रूप में आगे बढ़े, वैसे वैसे जो है मोर कॉम्प्लेक्स ये बहुत जटिल होता गया। The workers have become more and more enslaved आज जो वर्कर हैं, वो दिन के दिन इनके अंदर गुलामी की जो प्रथा है वो बढ़ती गई इंस्लेव होते गए, गुलाम होते गए। Until today.
They are little more than part of machine. आज देखा जाए तो एक मशीन का एक हिस्सा जैसे हैं, जैसे आप मशीन चाहें, जब चाहें चालू करते चालू हो जाएगा, जब आप बटन दबाएँ तो बंद हो जाएगा। तो आज वो जो इंस्लेव टीवी जो आपको मशीन दिख रही है, वही आपको इन लेबर्स में या मजदूरों में दिखाई देगी। They operate daily they face the danger. और आप देखें तो ये मजदूर वर्ग जो हैं, मेहनत करने वाले जो लोग हैं, इनको दिन का दिन, प्रतिदिन उनको खतरे का सामना करना पड़ता है। ऑफ किसका खतरा? रेल रोड। ये लोग रेल रोड का निर्माण करते हैं, वहाँ उनको खतरा है। बड़े बड़े ब्रिज का निर्माण करते हैं, देखते हैं ब्रिज कहीं गिर गया, कुछ लग गया, वहाँ इनको खतरा है। स्काई स्केपर्स यानी गगनचुंबी इमारतों का ये लोग जो है निर्माण करते हैं, वहाँ भी इनको खतरा है। इसके अलावा जो है फ्राइट एंड ट्रेन जो गाड़ी मालवाहक ट्रेनें हैं तो उनके लिए काम करते हैं। स्टॉक स्टॉक हेल्थ जहाँ पर जो है जो है सामान या गोदाम वस्तुओं के लिए होता है, वहाँ काम करते हैं। स्टॉक यार्ड में काम करते हैं। And training at the docks docks यानी जो समुद्री के रास्ते से माल आता है तो ऐसी जगहों पर ये लोग उस जगहों पर भी ये खतरे लेकर के अपने काम को पूरा करते हैं। On the rail roads and underground इसके अलावा रेल रोड्स के साथ साथ अंडरग्राउंड जो रास्ते होते हैं ज़मीन के अंदर से जाने वाले तो उन रस्तों के लिए भी ये काम करते हैं ऑन the सी समुद्र के अंदर। They move the traffic and pass from lane to lane और वो ट्रैफ़िक को मूव करते हैं, चलाते हैं यानी ट्रैफ़िक यानी जैसे हमको कोई माल चाहिए तो कोई भी दूसरे राज्य से माल अगर आ रहा है या दूसरे देश से माल आ रहा है तो ट्रैफ़िक के द्वारा, इन्हीं के द्वारा माध्यम से माल एक स्थान से दूसरी जगह पर माल को ट्रांसफ़र किया जाता है। The precious commodities that make it possible for us to live और ये इन्हीं का then है कि हमें कोई भी वस्तु कहीं से भी आकर के हमारे पास पहुँच जाती है। ये इनकी वजह से शक्य बनता है। ये इतनी कठिनाइयाँ, परेशानियाँ सहते हुए भी ये उन वस्तुओं को हमारे पास तक पहुंचाते हैं और हमारे यहाँ की वस्तुओं को दूसरी जगह पर पहुंचाते हैं। And what is their reward अब इसके बदले में, इतने कठिन काम के बदले इनको रिवार्ड क्या मिलता है? क्या क्या इनाम मिलता है? तो ए स्कैंटी बेस एक बहुत ही छोटा सा वेतन इनको दे दिया जाता है या थोड़ी सी मजदूरी दी जाती है। ऑफन पॉवर्टी हमेशा गरीबी रेंट्स भाड़े टैक्सीज और उनके जो कर वगैरह लगाए जाते हैं ट्रिब्यूट्स एंड वार कंपेंसेशन और उसके अलावा युद्ध के समय इनको जो सहूलतें दी जाती हैं। तो इस तरह से यानी इनकी इतनी बड़ी मेहनत का इनको उसका नतीजा जो है ना के बराबर या बहुत ही कम मिलता है। आगे कहते हैं कि the kind of preparedness जो सुसज्जता जो है प्रिपेयर्डनेस जो है, उसका प्रकार जो है the workers want to recognition जो वर्कर हैं, उनको, उसका जो है, वो एक पहचान उनकी होनी चाहिए, वो पहचान चाहता है एंड रिकंस्ट्रक्शन और उसका पुनः निर्माण चाहता है ऑफ़ their whole life अपने पूरे जीवन के लिए such as has never been attempt by statesman और गवर्नमेंट और ये कभी भी किसी भी सरकार के द्वारा, किसी भी राज पुरुष के द्वारा, राजनेता के द्वारा ये कभी भी प्रयास नहीं किया गया है कि उसमें कुछ बदलाव लाया जाए। वर्षों की जो प्रथा है, वही की वही प्रथा आगे रिपीट होती चली जा रही है और इनको हमेशा नीचे का नीचे रखा गया है। द जर्मन्स फाउंड एक स्टोरी बता रही है यहाँ पर, <clears throat> बताई जा रही है कि the Germans found out years ago वर्षों की बात है कि जो जर्मन थे, उनको ऐसा लगा कि that they could not raise good soldiers in the slums जो झोपड़पट्टी होती है, उन झोपड़ी पट्टी के अलावा में, क्योंकि सुविधाओं का वहाँ अभाव होता है तो उनको पता था कि अच्छे खाते पीते बच्चे यहाँ तैयार नहीं होंगे तो यहाँ पर सोल्जर नहीं मिलेंगे, अच्छे सैनिक जो देश के लिए लड़ सके हैं, वो नहीं मिलेंगे। सो, इसलिए दे एबोलिश द स्लम इसलिए उन्होंने क्या किया है कि उस झोपड़पट्टी को जो वहाँ पर जो निवास था लोगों का, उनको उसने, उन्होंने एबोलिश यानी नष्ट कर दिया। देसा उन्होंने पाया या उन्होंने देखा कि to it that all the people had a list of few essential of civilization वहाँ पर हर व्यक्ति के पास जो है, वहाँ के सिविलाइजेशन जो वहाँ के जो है नागरिकता या रहने के लिए, एक नागरिक के लिए जो चाहिए, ऐसी तमाम आवश्यक चीज़ों की ज़रूरत आवश्यकता पड़ती थी। डिसेंट लॉजिंग जैसे रहने के लिए अच्छी व्यवस्था करना, और उसके अलावा जो है क्लीन स्ट्रीट स्वच्छ रोड की व्यवस्था करना होलसम इफ़ स्कैंटी फ़ूड कम खाना हो लेकिन स्वस्थ खाना हो, या ऐसे जो है अच्छे खाने की व्यवस्था। उसके बाद प्रॉपर मेडिकल केयर और उसके अलावा जो है योग्य उनके आरोग्य की की का ध्यान रखना एंड प्रॉपर सेफ़ गार्ड और उनकी योग्य सुरक्षा for the workers in their occupation और उनके ऑक्यूपेशन उनके व्यवसाय के अंदर ये सब जो है उनकी सुरक्षा और उनका जो है आरोग्य का ध्यान रखना, ये उसके लिए उनके लिए ज़रूरी था। और ज़रूरी होने के साथ साथ इसके लिए उनको खर्च भी करना पड़ता था उनके प्रति। That is only a small part of what should be done ये एक छोटा सा हिस्सा है कि जिसको किया जाना चाहिए, होना ही चाहिए। हर देश के हर नागरिक का एक उसका हक है, अधिकार है, उसको मिलना ही चाहिए। It is your business to force these reforms on administration और आगे कहती हैं कि हर नागरिक का कर्तव्य है कि वह अपने एडमिनिस्ट्रेशन जो उस पर शासन कर रहा है, उस शासन पर बलपूर्वक कहे कि इसमें कुछ बदलाव लाया जाए या उसके रहन सहन में उसके लिए जो जीवन जरूरियात के जो खर्चे हैं उसके ऊपर ध्यान दे, ऐसा उसको अपने एडमिनिस्ट्रेशन पर फोर्स करना चाहिए। Let there be no more talk about what a government can or can not do. अब हम आगे बात नहीं कर रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या कर सकती है और गवर्नमेंट क्या नहीं कर सकती है, इस पर हमको बहस नहीं करना है, ऐसा कहती हैं हेलेन केलर। क्या कहते हैं आगे? All these things have been done by all the brilliant nations. और ये जो सारी चीजें हैं ये एक जो बुद्धिमान राष्ट्र है उसके द्वारा किया किया ही जाता है। In the in the turmoil of war, युद्ध के uh, परिस्थिति में, कंडीशन में। एवरी फंडामेंटल इंडस्ट्री, और जितनी भी जो है इसके अंदर uh, मूलभूत जो इंडस्ट्री उद्योग वगैरह हैं, has been managed better by the government. यानी गवर्नमेंट जो है, जो बहुत ही आवश्यक उद्योग हैं, उन उद्योगों का वहन या उनका देखभाल गवर्नमेंट करती है, सरकार करती है, then by private corporation. और वह जो है, जो प्राइवेट कॉरपोरेशन है उससे अच्छा जो उसका जो है मैनेजमेंट कर सकती है तो गवर्नमेंट कर सकती है, क्योंकि वो बहुत ही जीवन आवश्यक हैं। ऐसे उद्योगों का देखरेख सरकार को करना चाहिए। इट इज़ योर ड्यूटी, आगे कहती हैं कि ये तुम्हारा अधिकार है या तुम्हारा कर्तव्य है, to insist upon still more radical measure, यानी बहुत ही सही मापदंड के लिए आप जो है थोड़ा जागृत बने, ये तुम्हारा अधिकार या कर्तव्य बनता है। इट इज़ योर बिजनेस, ये तुम्हारा कार्य है, to see that no child is employed. तुम्हारा ये भी देखने का अधिकार है कि कोई भी बालक, कोई भी बच्चा जो है वो काम ना करता हो, यानी बच्चे का काम करने की उम्र नहीं है तो उसको बाल मजदूरी ना करता हो, ये ध्यान रखना तुम्हारा काम है। कहाँ पर? इन एन इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट, किसी भी औद्योगिक संस्थानों में, और माइन और स्टोर या किसी खानों में या किसी दुकान पर, एंड that नो, और इसके अलावा that no work is needlessly exposed to accident और डिसीज, या कोई भी ऐसा कार्य ना हो कि जो नीडलेसली बिना आवश्यक या बिना आवश्यक कोई कार्य हो और उसके साथ जो है जो अकस्मात या डिसीज या रोग का सर्जन करे तो वो काम भी ना हो, ये देखना आपका कर्तव्य बनता है। इट इज़ योर बिजनेस, ये तुम्हारा ही कर्तव्य है, to make them give you clean cities. आप उनसे कहो या तुम्हारे शासक को कहो कि वो तुम्हारे शहर को स्वच्छ बनाए, ये तुम्हारा कर्तव्य है। उसके लिए आप सरकार के लिए मत बैठे रहो। फ्री फ्रॉम स्मोक, यानी तुम्हारा जो वातावरण है वो स्मोक धुएं रहित हो, स्वच्छ हो, स्वच्छ हवा हो, और डर्ट धूल वगैरह ना हो, यानी स्वच्छ यानी साफ जगह आपको रहने को मिले। एंड एंड कंजेशन, और इसके अलावा जो है आपको बताया गया कि जो रहने का uh, जो स्थान आपका है वो बिल्कुल स्वच्छ और आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायी हो, ऐसा जगह होना चाहिए। इट इज़ योर बिजनेस, ये तुम्हारा ही कर्तव्य बनता है, तुम्हारा कार्य बनता है, to make them pay you a living wage. तुमको जो लिविंग वेज जो तुमको मिलता है वेतन, वो तुम्हारे रहने खाने भर के लिए आपको योग्य प्रमाण में आपको वेतन मिले, ये भी तुम्हारा कर्तव्य बनता है। इट इज़ योर बिजनेस, ये तुम्हारा कार्य है, to see that this kind of preparedness is carried into very into every department on the nation. हर राष्ट्र के, अपने राष्ट्र के हर डिपार्टमेंट में जो तैयारियाँ हैं, ये हर तैयारियाँ, हर प्रकार की तैयारियाँ हर विभाग में हो, ये भी देखना तुम्हारा कर्तव्य है। Until every one has a chance to well born, क्योंकि जब तक कि सबको एक तरह से जो है वेल बॉर्न, अच्छी तरह से जन्म लेने का अधिकार ना हो, यानी अधिकार मिलना ही चाहिए। वेल नरिश, अच्छी तरह उनका पालन पोषण हो, उसका अधिकार मिलना चाहिए। राइटी एजुकेटेड, एजुकेटेड और जो उनका अधिकार है शिक्षा का, वो शिक्षा मिलना चाहिए। इंटेलिजेंट, उनके लिए intelligent and serviceable to the country at all times. और वो जो देश है हमारा, जो जिस राष्ट्र में आप रह रहे हैं, उस राष्ट्र, वह राष्ट्र हमेशा तुम्हारे लिए, तुम्हारे विषय में सोचे समझे और सर्विसेबल और जो योग्य सेवा और सेवा का तुम्हारे लिए व्यवस्था करे। ये राष्ट्र का जो है मतलब आपके देश का जो फर्ज होता है, ये जानना भी आपका कर्तव्य है, या उसके लिए देश को जगाना भी आपका जो है कर्तव्य बनता है। और अंतिम पैराग्राफ में कहती हैं कि स्ट्राइक अगेंस्ट ऑल ऑर्डिनेंस, जितने भी अध्यादेश हैं उनके सामने जो है स्ट्राइक कर, करना चाहिए। एंड लॉज, और जो नियम कानून है जो तुम्हारे सूटेबल नहीं है उनके सामने आपको उसका जो है स्ट्राइक करना चाहिए। एंड इंस्टीट्यूशन, जो संस्थाएँ हैं उनके सामने that continue the the slaughter of peace and cruelty of war, यानी इस तरह के तमाम अध्यादेश, इस तरह के तमाम कानून, इस तरह के तमाम संस्थाएँ, उनके सामने तुमको उनका अपोज करना चाहिए कि जिनकी वजह से शांति भंग हो जाए, जिनकी वजह से एक जो है लोगों के अंदर जो है एक कुटिलता आ जाए, लोगों युद्ध के लिए प्रेरित हो जाएँ, तो इनसे दूर रहने के लिए आपको उनका विरोध करना चाहिए। स्टेक स्ट्राइक अगेंस्ट वॉर, और युद्ध के खिलाफ तुमको प्रतिकार करना चाहिए। For without you no battles can be fought, क्योंकि तुम्हारे बिना अगर युद्ध नहीं लड़ा जाएगा तो तुमको ही युद्ध में जाना है, इसलिए युद्ध हो ही ना, उसके लिए तुम उसका विरोध करो ताकि तुमको युद्ध में भी ना जाना पड़े। स्ट्राइक अगेंस्ट मैन्युफैक्चरिंग स्क्रैप, और इसके अलावा अगर कहीं मैन्युफैक्चर हो रहा है स्क्रैप का, गैस बम का, या ऐसे कोई भी जिसके जो ज्वलनशील है, जिसको द्वारा युद्ध लड़ा जाता है, ऐसा मैन्युफैक्चरिंग कहीं होता है तो उसके लिए भी तुमको विरोध करना चाहिए। And all other tools of murder, जिसके द्वारा हत्या की जाती है, जिसके द्वारा मार काट मचाया जाता है, उस चीज़ का जहाँ भी उत्पादन हो उस चीज़ को रोकने का के लिए तुमको उसका विरोध करना चाहिए। Stake strike against preparedness that means death ऐसी सुसज्जता, ऐसी तैयारी के सामने आपको विरोध करना चाहिए जिसका मतलब होता है मृत्यु, यानी मृत्यु में ढकेलना। तो उसके लिए भी आपको उसका विरोध करना चाहिए। एंड माजरी जिससे आपको दुख मिले, उसको ऐसा भी कोई तैयारी है तो उसको दूर करना चाहिए, उसका विरोध करना चाहिए। To millions of human beings जो लाखों की संख्या में लोग परेशान हो जाए, जिससे मृत्यु पा जाएँ, पर या जिससे दुखी हो जाएँ, ऐसी कोई भी तैयारी के सामने आपको उसका विरोध करना चाहिए। बी नॉट डम इसलिए आपको कभी भी इसके अंदर जो है चुपचाप नहीं रहना है, बिना बोले नहीं रहना है। ओबीडियंट स्लेव्स और एक जो है आज्ञाकारी गुलाम बनकर के आपको नहीं रहना है। इन आर्मी ऑफ़ डिस्ट्रक्शन जो uh, कोई किसी तरह का कंस्ट्रक्शन न कर सके, जो छत बिछत कर देने वाली आर्मी हो, ऐसी आर्मी में आपको गुलाम बनकर उस सेना में नहीं रहना है, बल्कि बी हीरोज आपको बहादुर बन के रहना है इन एन आर्मी एक सेना में ऑफ़ कंस्ट्रक्शन जिससे कि सर्जन हो सके, जिससे कि निर्माण हो सके, ऐसी सेना का सैनिक आपको बन के रहना है। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर आपका ये लेसन कंप्लीट होता है और इसके बाद जो है इसके अंदर जो है ये लेसन में ग्लोसेज वगैरह आप सिमिलर मीनिंग इसके आधार आप देख सकते हैं। Thank you.